जय हिंद, सभी फौजी भाइयों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जीके जीएस प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, तो आप लोग जुड़ जाएगा, सेशन को लाइक शेयर करिएगा। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं तो भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है आपके स्क्रीन पे, आप लोग इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन है कि किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? यूरेशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका या फिर एशिया? या फिर एशिया। तो दोस्तों करेक्ट आंसर बनेगा आपका अफ्रीका। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अफ्रीका, जो कि महाद्वीप में जो कि क्या है एटलस पर्वत स्थित है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो है कि महाद्वीप महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? कोटा, बद्रीनाथ, कटक या फिर बेंगलोर? या फिर बेंगलोर। तो राइट आंसर दोस्तों बनेगा आपका कटक। कटक उड़ीसा आपका राइट आंसर बनेगा। कटक आपका राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन है कि द्विपक्षीय द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जी मैक्स भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? किस देश के बीच आयोजित हुआ? चीन, जापान, जिम्बाब्वे या फिर अमेरिका? या फिर अमेरिका। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी जापान आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? सात अक्टूबर, आठ अक्टूबर, पाँच अक्टूबर या फिर चार दिसंबर को? या फिर चार दिसंबर को। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा आठ अक्टूबर को, जो कि आपका भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। और आपका भारतीय थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह जनवरी को दोस्तों क्या मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को आपका थल सेना दिवस मनाया जाता है। और नौसेना दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? तो चार दिसंबर को। चार दिसंबर को क्या मनाया जाता है? नौसेना दिवस मनाया जाता है, आप लोग याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, क्वेश्चन नंबर पाँच है कि इमैनुअल इमैनुएल मैक्रो किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? इमैनुअल मैक्रो किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? फ्रांस, यूक्रेन, रूस या फिर कनाडा? या फिर कनाडा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या होगा आपका? फ्रांस। फ्रांस के जो कि क्या चुने गए हैं? राष्ट्रपति चुने गए हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः है कि कौन सा देश 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी करेगा? कौन सा देश इसमें से जो कि 2026 के राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी करेगा? चीन, ऑस्ट्रेलिया, जर्मन या फिर न्यूजीलैंड? या फिर न्यूजीलैंड। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात है कि सिंधु घाटी सभ्यता एक डैश युग की सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता एक डैश युग की सभ्यता थी, सॉरी सभ्यता थी कांस्य, स्वर्ण, टीन या फिर रजत? या फिर रजत। तो राइट आंसर होगा आपका, करेक्ट आंसर होगा आपका कांस्य। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बनेगा। कांस्य युग की सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता एक कांस्य युग की सभ्यता थी। क्वेश्चन नंबर आठ है, क्वेश्चन नंबर आठ है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे बड़ी ग्रामीण आबादी वाला राज्य कौन सा है? कौन सा था? राज्य कौन सा था? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब या फिर मध्य प्रदेश? तो राइट आंसर बनेगा उत्तर प्रदेश, जो कि जो कि ग्रामीण क्षेत्र वाला और आपकी जनसंख्या की दृष्टि से भी सब आपका उत्तर प्रदेश ही था। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ है कि लुसाका की राजधानी क्या है? लुसाका की राजधानी क्या है? जाम्बिया, कोरोमस, गाम्बिया या फिर लिसोट या फिर लिसोट। तो राइट आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा जाम्बिया। आपका राइट आंसर होगा option A, option A Zambia आपका राइट आंसर होगा। यहाँ की मुद्रा दोस्तों क्या है? मुद्रा क्या है? तो राइट आंसर होगा क्वाचा। क्वाचा यहाँ की क्या है मुद्रा, आप लोग याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? किस राज्य में स्थित है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान या किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या फिर अरुणाचल प्रदेश या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो राइट आंसर होगा Madhya Pradesh, option B correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार कौन सा है? साहित्यिक पुरस्कार कौन सा? सरस्वती, व्यास साहित्य अकादमी या फिर ज्ञानपीठ या फिर ज्ञानपीठ। तो राइट आंसर बनेगा option D, option D Jnanpith. दोस्तों इसकी राशि कितनी है? तो आप लोग याद रखें ग्यारह लाख रुपया इसकी राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा, किसने स्थापित किया था? किसने स्थापित किया था? किसने स्थापित किया था? तो दोस्तों राइट आंसर बनेगा आपका अल्फ्रेड नोबल, आपका राइट आंसर होगा। किसके द्वारा जो कि स्थापित किया गया था? तो राइट आंसर होगा अल्फ्रेड नोबल के द्वारा स्थापित किया किया गया था। और दिया किसके द्वारा जाता है? तो स्वीडन की सेंट्रल बैंक के द्वारा यह दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह की संसद किसके माध्यम से सार्वजनिक व्यय पर नियंत्रण रखता है? संसद किसके माध्यम से सार्वजनिक व्यय पर नियंत्रण रखता है? वित्त मंत्री, वाणिज्य मंत्री, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक या फिर महाअधिवक्ता या फिर महाअधिवक्ता। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के जो कि माध्यम से सार्वजनिक व्यय पर नियंत्रण रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है? सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है? कैलाश पर्वतमाला से, काराकोरम पर्वतमाला से, हिमालय पर्वतमाला से या हिंदुकुश पर्वतमाला से या फिर हिंदुकुश पर्वतमाला से। तो राइट आंसर बनेगा आपका कैलाश पर्वतमाला, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। सेक्शन बी है आपका दोस्तों question number one. Question number one है कि विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करने पर कौन सी गैस निष्कासित होती है? कौन सी गैस निष्कासित होती है? Chlorine, carbon monoxide, carbon dioxide या फिर हाइड्रोजन या फिर हाइड्रोजन। तो राइट आंसर बनेगा chlorine, option A correct answer है क्लोरीन, जो कि गैस निष्कासित होती है। क्वेश्चन सेकंड है आपका कि मनुष्य के मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति किस आवृत्ति सीमा पर होती है? किस आवृत्ति सीमा पर होती है? जीरो से पाँच हर्ट हर्टज, छः से दस हर्टज, ग्यारह से पंद्रह हर्टज या फिर बीस से बीस हज़ार हर्टज। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, बीस से बीस हज़ार हर्टज हर्टज पर दोस्तों क्या है, जो कि आवृत्ति पर जो कि आपकी क्या होती है, कंपन की अनुभूति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थायरॉक्सिन क्या है? थायरॉक्सिन क्या है? विटामिन, हार्मोन्स, एंजाइम या उपरोक्त सभी, या फिर उपरोक्त सभी। आपको इसका आंसर करना है था जो कि आपका क्या है क्वेश्चन नंबर जो कि थायरॉक्सिन क्या है। तो राइट आंसर बनेगा hormone, option B correct answer होगा आपका, बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन है आपका उन्नीस कि किस धातु को आसानी से काटा जा सकता है? किस धातु को आसानी से काटा जा सकता है? सोडियम, मरकरी, कॉपर या फिर आयरन, या फिर आयरन। तो राइट आंसर बनेगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सोडियम। सोडियम को दोस्तों क्या है, आसानी से किससे काटा जा सकता है? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है विद्युत का सर्वोत्तम चालक है। विद्युत का सर्वोत्तम चालक है सिल्वर, लेड, कॉपर या फिर एल्यूमिनियम, या फिर एल्यूमिनियम। तो राइट आंसर बनेगा सिल्वर, यानी कि चांदी आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी वन कि सोडा वाटर, सोडा वाटर में नींबू का रस डालते ही डालते हैं तो बुलबुले निकलते हैं क्योंकि इसमें होता है, इसमें क्या होता है? सोडा वाटर में नींबू का रस डालते हैं तो बुलबुले निकलते हैं क्योंकि इसमें होता है क्षार, अम्ल, उदासीन या उपरोक्त सभी, या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर बनेगा क्षार, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या फिर हीलियम, या फिर हीलियम। तो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर क्या होगा? Carbon dioxide, option B correct answer बनेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि हरी मेहंदी में निम्न में से कौन सा पदार्थ पाया जाता है? कौन सा पदार्थ पाया जाता है? लास, लासोन, पोटेशियम, कार्बन या फिर आयरन। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए लासोन, जो कि आपका पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षार लाल लिटमस को करता है। क्षार लाल लिटमस को लिटमस को क्या करता है? काला, सफ़ेद, नीला या फिर बैंगनी, या फिर बैंगनी। तो राइट आंसर बनेगा चौबीस का ऑप्शन सी नीला कर देता है, नीला आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्न में से विलुप्त जंतु प्रजाति है। विलुप्त जंतु प्रजाति कौन है? डोडा पक्षी, कौवा, हाथी या फिर टाइगर, या फिर टाइगर। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए डोडा पक्षी, जो कि विलुप्त प्रजाति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो कि आपका यहाँ पे छब्बीस है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, क्या है कि कायकी जनन पाया जाता है आलू में, गेहूं में, नीम में या फिर मटर में। दोस्तों आज के सेशन में इतने ही क्वेश्चन थे, इसका आंसर आपको होमवर्क में देना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।